इस video में मैं बताने वाला हूं कि किस तरीके से एप्सन कंपनी के L बत्तीस बावन मॉडल के इस WiFi Printer को आप वाईफाई के माध्यम से अपने मोबाइल में कनेक्ट करने के बाद आप मोबाइल से जब भी कोई प्रिंट आउट दें या मोबाइल से स्कैन करके जो है आप अपने मोबाइल में सेव करना चाहें डॉक्यूमेंट, वो चीज़ें कैसे ऑपरेट हो, कैसे आपके मोबाइल में कनेक्ट हो, इसके लिए आपको क्या-क्या स्टेप फॉलो करना पड़ेगा कि आपका इस प्रिंटर का वाईफाई ऑन हो जाए। वाईफाई ऑन होने के बाद यहाँ पे आप जो है वाईफाई का नाम और पासवर्ड ये कैसे जान पाएँ, इसके बाद किस तरीके से आपको कौन सा ऐप आपको अपने मोबाइल में डाउनलोड करना है, कैसे क्या सेटिंग करनी है जिससे आपका ये प्रिंटर आपके मोबाइल में कनेक्ट हो पाए और आप अपने मोबाइल से प्रिंट या स्कैन कर पाएँ बहुत ही आसानी के साथ। तो इस सारी जानकारी इस video में मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताने वाला हूं। तो अगर आपको भी इस एप्सन कंपनी के L बत्तीस बावन मॉडल के इस WiFi Printer को अपने मोबाइल में कनेक्ट करके ऑपरेट करना है तो प्लीज़ इस video को बिना स्किप किए आप देखिएगा, जिससे आप कोई भी स्टेप मिस ना कर पाएँ। तो यहाँ पर इस एप्सन कंपनी के L बत्तीस बावन मॉडल के इस WiFi Printer का पहले आपको अपना वाईफाई ऑन कर लेना है। जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं, यहाँ पे मेरा प्रिंटर अभी ऑन है, जहाँ पे ग्रीन लाइट यहाँ पे जल रही है और ग्रीन लाइट स्टेबल है हमारी, यहाँ पे देख सकते हैं आप जो है। इसके बाद यहाँ पे देख लीजिए कि यहाँ पे हमारी वाईफाई लाइट नहीं जल रही, तो मतलब वाईफाई हमारा ऑफ है। अगर यहाँ पे ये नीचे वाली लाइट आपकी एक ग्रीन लाइट जल रही है तो मतलब वाईफाई आपका ऑन है। वाईफाई ऑन करने के लिए आपको क्या करना है, ये आई बटन वाईफाई के बगल वाला ये बटन और वाईफाई बटन, ये दोनों बटन आपको तीन सेकंड तक प्रेस रखना है। उसके बाद इन दोनों बटन को आपको छोड़ देना है। फिर यहाँ पे थोड़ा सा वेट कीजिएगा, ये लाइट आपकी अप डाउन होगी, ग्रीन लाइट जो भी है step by step up down होगी। उसके बाद लाइट जो है वाईफाई की वाली लाइट जो है मोबाइल वाईफाई का इंडिकेट यहाँ पे लोगो बना हुआ है, तो ये लाइट स्टेबल हो जाएगी, मतलब कि आपके इस प्रिंटर का वाईफाई ऑन हो चुका है। अब इस प्रिंटर का आपको WiFi name and WiFi password आपको प्रिंट करना है, वो कैसे प्रिंट करना है, प्रिंटर में आप कुछ पेपर लगा दीजिएगा, यहाँ पे चार पांच पेपर कम से कम लगा होना चाहिए। उसके बाद प्रिंटर में देख सकते हैं यहाँ पे एक आई बटन आपको मिल जाएगा। आई बटन को आपको सात सेकंड तक प्रेस रखना है। उसके बाद इस बटन को आपको छोड़ देना है। अब यहाँ पे कुछ प्रिंट आउट आपके प्रिंटर से निकलेगा। यहाँ पे करीबन ये तीन पेज का हमारा प्रिंट आउट निकला है, यहाँ पे देख सकते हैं एक दो, ये तीन पेज का प्रिंट आउट है।
इसमें जो सबसे पहला पेज आपका निकला था, इसी में आपको आपके प्रिंटर का वाईफाई नाम और WiFi password शो कर जाएगा। तो यहाँ पे देख सकते हैं जो पहला प्रिंट आउट निकला था, यहाँ पे देख सकते हैं कुछ इस तरीके का आपको यहाँ पे लिख के आएगा वाईफाई डायरेक्ट का। तो यहाँ पे देख सकते हैं S S I D name, मतलब इसी नाम से आपके मोबाइल में जब भी आप वाईफाई ऑन करेंगे तो वहाँ पे ये नाम आपका शो करेगा। और उसके बाद जब भी आप मोबाइल में कनेक्ट करने के लिए पासवर्ड डालेंगे, जैसे इस नाम पे आप क्लिक करेंगे तो आपसे एक पासवर्ड पूछेगा, तो पासवर्ड में आपको ये डालना है। तो ये दोनों चीज़ आपकी काम की है, यहाँ पे ध्यान रखिएगा। ये दोनों चीज़ नोट करके आप रख लीजिए, इसको रख लीजिए। फिर मोबाइल की स्क्रीन पे मैं ले चलता हूँ आपको, वहाँ पे मैं स्टेप बाय स्टेप जो बताने जा रहा हूँ वो स्टेप आप फॉलो करिए, जिससे आपके मोबाइल में कनेक्ट हो जाए ये प्रिंटर। तो बिना किसी देरी के चलते हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पर। तो यहाँ पे अपने मोबाइल की स्क्रीन पर आ चुके हैं। सबसे पहले आपको अपने प्ले स्टोर से एक ऐप डाउनलोड कर लेना है। तो प्ले स्टोर आपको ओपन करते ही यहाँ पे आपको टाइप करना है Epson iprint. तो Epson iprint नाम का ये ऐप इस तरीके से आपके सामने आ जाएगा। तो इसको इंस्टॉल now कर लीजिएगा अपने स्मार्टफोन में। तो ये ऐप इंस्टॉल होने के बाद इसको ओपन कर लीजिएगा। ओपन करने के बाद सिंपल आपको एग्री पे क्लिक कर देना, ओके कर देना है। उसके बाद इसको स्लाइड करते जाना है। फिर यहाँ ऊपर से आपको क्रॉस पे क्लिक कर देना है। अब यहाँ प्रिंटर is not selected बता रहा है, तो आपका प्रिंटर वाईफाई से कनेक्ट नहीं है इसका मतलब। तो इसके बाद आपको अपने वाईफाई में जाके आपको अपना प्रिंटर एप्सन का कनेक्ट कर लेना है। वाईफाई में जाके देख लीजिएगा प्रिंटर आपका शो कर जाएगा, जो कि अभी मैंने प्रिंट आउट आपको निकाल के बताया। एस एस I D जो नेम आपका प्रिंट आउट में शो कर रहा है, उस एस एस I D का यहाँ पे देख लीजिए मेरे में नाम शो कर रहा है डायरेक्ट नाइन ई एप्सन करके। यहाँ पे इस पर आपको क्लिक कर देना है। ये आपका प्रिंटर का S S I D name है। तो मैं यहाँ पे अपने एप्सन प्रिंटर का वाईफाई का पासवर्ड जो है वो मैं यहाँ पे फिल कर लेता हूँ। पासवर्ड फिल करने के बाद कनेक्ट पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे देख लीजिए प्रिंटर हमारा मोबाइल के वाईफाई से कनेक्ट हो चुका है यहाँ पे। अब इसके बाद इसको हमें क्लोज कर देना है। आप प्रिंटर के ऐप को भी क्लोज करके दोबारा से हमें ओपन करना है प्रिंटर का ऐप। तो Epson iprint को फिर से हम ओपन कर लेते हैं। अब यहाँ पे देख लीजिए प्रिंटर is not selected बता रहा है। अब इसके बाद इस प्रिंटर is not selected पे हमें फिर से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको नेक्स्ट कर देना है। यहाँ पे देख लीजिए यहाँ पे एक परमिशन अलाउ करने के लिए पूछ रहा है, you need to change your location mode to find a printer, मतलब लोकेशन ऑन करने के लिए परमिशन आपसे मांग रहा है। तो यहाँ पे नेक्स्ट पे आपको क्लिक कर देना है, फिर इसको अलाउ कर देना है। यहाँ पे देख लीजिए एल बत्तीस पचास सीरीज नाम का ये प्रिंटर आपका शो कर गया। ये बत्तीस बावन मॉडल का हमारा प्रिंटर है जो कि बत्तीस पचास सीरीज के अंदर आता है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। तो इस एल बत्तीस पचास सीरीज पे हमें क्लिक कर देना है। उसके बाद नीचे वाले ऑप्शन पे आपको keep using Epson iPrint पे आपको क्लिक कर देना है। अब यहाँ पे इसको ऐसे रहने देना है आपको। फिर यहाँ प्रिंटर के आगे देख सकते हैं एल बत्तीस पचास सीरीज लिखा है, इसके आगे एक एरो बना है, इस पर आपको क्लिक कर देना है। यहाँ पे प्रिंटर का नाम आ चुका है। अब इसके बाद आपको बैक कर देना है, फिर बैक कर देना है आपको।
अब यहाँ पे देख लीजिए होम पेज पे आप आ चुके हैं एप्सन के ऐप के होम पेज पे। अब यहाँ पे ऊपर नॉट कनेक्टेड जो दिखा रहा था, यहाँ पे प्रिंटर का नाम शो कर रहा है। इसके बाद यहाँ से print photo, print document, scan कुछ भी आप कर सकते हैं। जैसे कोई प्रिंट अगर फ़ोटो करना है तो यहाँ पे आपको प्रिंट फोटो पे जैसे क्लिक करेंगे तो परमिशन आपसे पूछेगा, सबसे पहले आपको अलाउ करना है। अलाउ करने के बाद कोई भी फ़ोटो आप प्रिंट करना चाहें यहाँ से प्रिंट कर सकते हैं। जैसे मैं एक फ़ोटो आपको प्रिंट करके दिखा देता हूँ। ये मेरी एक फ़ोटो, मैं इसको प्रिंट करना चाहता हूँ। यहाँ से जैसे मैंने इस पिक को ओपन किया, उसके बाद मुझे इसको सिलेक्ट करना पड़ेगा। सिलेक्ट पे मैंने क्लिक किया, उसके बाद ऊपर आपको नेक्स्ट का बटन मिल जाएगा। नेक्स्ट के बटन के बाद यहाँ पे सबसे पहला ऑप्शन आपको नीचे दो ऑप्शन मिल जाएगा, एक क्लियर का एक रोटेट का। रोटेशन का मतलब कि आप पेपर का पेपर का साइज जो होता है लैंडस्केप पोर्टेबल, इसको रोटेट कर सकते हैं यहाँ से। जैसे देखिए रोटेट पे मैंने क्लिक किया, पोर्टेबल मोड हो गया। अब मैं क्लिक कर रहा हूँ तो लैंडस्केप मोड हो गया। इसी तरह से रोटेट मोड और लैंडस्केप यहाँ से चेंज कर सकते हैं। इसके बाद ऊपर आपको सेटिंग का बटन मिल जाएगा, यहाँ से पेज साइज, उसके बाद लेआउट, पेज क्वालिटी वगैरह आप सेट कर सकते हैं। तो पेज साइज यहाँ पे मैं A four page size choose कर लेता हूँ। उसके बाद कितनी कॉपी आपको प्रिंट निकालनी है यहाँ से प्लस माइनस आप कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ सेटिंग सारी चेक करने के बाद आपको डन पे क्लिक कर देना सिंपल। अब यहाँ पे एक ऑप्शन आपको और मिल जाता है, जो भी आपका मैटर है उसको अगर आप छोटा बड़ा करना चाहें तो आप अपनी फिंगर से ही जो है टच पे जो है क्लिक करके कम ज़्यादा उसको कर सकते हैं कुछ इस तरीके से, या फिर आप एक साइड किसी तरह प्रिंट करना चाहें तो एक साइड भी प्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से आप अपने हिसाब से कस्टमाइज़ कर सकते हैं जो भी मैटर आप प्रिंट करना चाहें। प्रिंट आपका डन होने के बाद उसको आपको प्रिंट पे क्लिक कर देना है। प्रिंट पे जैसे क्लिक करेंगे थोड़ा सा वेट कीजिएगा, आपके मोबाइल से जो है आपके प्रिंटर में कमांड जाएगा प्रिंट आउट के लिए। अब यहाँ पे हमारे प्रिंटर में वो मैटर प्रिंट होने लगा है। अब यहाँ पे जो हमने प्रिंट आउट के लिए कमांड दिया था वो प्रिंट होके हमारे इस प्रिंटर से निकल आया है। अब यहाँ से हम बैक कर लेते हैं। इसी तरह से आप प्रिंट डॉक्यूमेंट कर सकते हैं। अब मैं स्कैन करके आपको दिखा देता हूँ, जो मैटर मैंने अभी प्रिंट आउट दिया था उसी को मैंने अपने प्रिंटर के स्कैनर में रख दिया है। अब स्कैन करने के लिए क्या करना पड़ेगा, सिंपल आपको स्कैन पे क्लिक करना है। उसके बाद नीचे स्कैन बटन पे आपको क्लिक करना है। यहाँ पे जो प्रिंट हमने अभी दिया था वही मैटर हमने अपने प्रिंटर के स्कैनर में रखा था। ये स्कैन होके हमारे मोबाइल में शो करने लगा है। अब इसको डायरेक्टली आप सेव कर सकते हैं या यहीं से मेल कर सकते हैं, यहीं से दोबारा प्रिंट आउट दे सकते हैं। नीचे तीनों ऑप्शन आपके दिए हैं। यहाँ पे सेव बटन पे हम क्लिक करते हैं। उसके बाद यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे इंटरनेट हमारा कनेक्ट नहीं है तो मतलब हमारा ये फाइल सिर्फ सेव हो सकती है फोल्डर में या ओपन हो सकती है। ऑनलाइन अगर इस फाइल को हमें भेजना चाहे, मेल करना है या गूगल ड्राइव पर डालना है तो उसके लिए इंटरनेट कनेक्ट होना ज़रूरी है आपके मोबाइल में। तो इसको इग्नोर करते हैं, ओके करते हैं अभी। अब यहाँ पे लोकल फोल्डर में हम सेव कर लेते हैं, तो लोकल फोल्डर पे क्लिक करते हैं।
तो यहाँ पर लोकेशन पूछ रहा है, please select a save location, allow and access permission, उसको ओके कर देते हैं। अब इसको एक प्रिंटर नाम का फोल्डर क्रिएट है हमारे में, तो इसी फोल्डर को हम सिलेक्ट रहने देते हैं। इसको यूज दिस फोल्डर पे क्लिक कर सकते हैं। आप चाहें तो एक नया फोल्डर क्रिएट कर सकते हैं अपने मोबाइल में। उसके बाद अलाउ क्लिक कर दीजिएगा। अब यहाँ पे किस फॉर्मेट में आप सेव करना चाहेंगे, पीडीएफ या जेपीजी, जेपीजी पे हम क्लिक कर देते हैं। यहाँ पे किस नाम से आप सेव करना चाहें उस फाइल का आप नाम दे सकते हैं। इसके बाद आपको सेव पे क्लिक कर देना है सिंपल। जब फाइल आपके फ़ोन में सेव हो जाएगी उसके बाद अपने गैलरी में जाके चेक कर लीजिएगा वो फाइल कहाँ पे सेव हुई है, किस फोल्डर में सेव हुई है। तो यहाँ पे अपने फ़ोन की गैलरी में जाके चेक कर लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए प्रिंटर नाम का एक फोल्डर है, जो कि ये हमारा स्कैन होके जो हमें अभी सेव किया था मैटर, ये स्कैन होके हमारे फ़ोन में सेव हो चुका है। तो इसी तरह से आप भी जो है इस प्रिंटर को कनेक्ट करने के बाद प्रिंट आउट दे सकते हैं अपने मोबाइल में। प्रिंट आउट के साथ साथ आप स्कैन भी कर सकते हैं। तो आई होप आपको इस video में क्लियर समझ में आ गया होगा किस तरीके से एप्सन कंपनी का L3252 मॉडल के इस WiFi Printer को कैसे हम इस प्रिंटर में पहले वाईफाई को ऑन करें, वाईफाई ऑन करने के बाद किस तरीके से इस प्रिंटर के वाईफाई के नाम एंड पासवर्ड को कैसे प्रिंट करें, प्रिंट करने के बाद वाईफाई नाम एंड पासवर्ड को उसके बाद किस तरह से मोबाइल में हमने अपने कौन सा ऐप डाउनलोड करें, ऐप डाउनलोड करने के बाद कैसे उस ऐप की सारी सेटिंग करें जिससे हमारा ये प्रिंटर हमारे मोबाइल से कनेक्ट हो पाए, कनेक्ट करने के बाद फिर उसके बाद कैसे हम अपने मोबाइल से प्रिंट दे पाएँ, प्रिंट देने के बाद कैसे हम स्कैन कर पाएँ, ये सारी जानकारी मैंने इस video में आपको स्टेप बाय स्टेप आपको बता दी है। और अगर इसके बावजूद भी आपका कोई क्वेश्चन है तो हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं या हमें डायरेक्टली इंस्टाग्राम पे भी मैसेज करके पूछ सकते हैं। तो उम्मीद करते हैं आपको ये video पसंद आई होगी। तो पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिए, कमेंट करिए, शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, क्योंकि आपके लेके आते रहते हैं अक्सर ऐसी नई नई video जिससे आप घर बैठे बहुत ही आसानी के साथ, वो भी बिल्कुल फ्री में, आप हमारी video को देख के आप अपनी प्रॉब्लम को रिजॉल्व कर पाएँ या फिर आप अपनी नॉलेज को और इंक्रीज कर पाएँ। तो मिलते हैं एक अगली video में एक नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।